बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, welcome to Ghar K Khanay Special। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे। दुआ है अल्लाह पाक हम सबको अपनी हिफ्ज़ अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। Today's recipe is beef masala. आज भुना हुआ beef बनाने जा रही हूँ, रेसिपी बनाने जा रही हूँ विदाउट टोमेटोज़, ठीक है। बाज़ औक़ात बंदे को किडनी प्रॉब्लम हो जाती है तो डॉक्टर सबसे पहले टमाटर, पालक और दालें वगैरह मना करते हैं। तो ऐसी सूरत में हम टमाटर के बगैर किस तरह beef बना सकते हैं, तो उसके लिए स्टे ट्यून, स्टे कनेक्टेड, आपके लिए हेल्पफुल हेल्पफुल रहेगी ये वीडियो, ज़रूर देखिएगा। ये मैंने गोश्त ले लिया, थोड़े बड़े पीसेस में मैं बोटियाँ रखवाती हूँ इसकी। ये मैंने beef ले लिया, उसमें मैंने ऐड कर दिया दो अदर टुकड़े दालचीनी के, एक बादियान का फूल ऐड कर दिया मैंने। अब इसमें स्पाइसेस ऐड कर लेते हैं। ये मैंने one tablespoon red chilli powder add किया इसमें, थ्री फोर्थ टेबल स्पून मैंने इसमें सॉल्ट ऐड कर दिया, वन फोर्थ टेबल स्पून मैंने इसमें टर्मरिक ऐड कर दी, लाल मिर्च, नमक और हल्दी ऐड कर दी। तीनों घर के सादा मसाले डेली रूटीन की हांडी में यूज़ होने वाले, कुछ भी स्पेशल नहीं, कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं। ये मैंने ऐड कर दी इसमें मोटी इलायची, भूल गई थी मैं इसको, इसको ज़रूर ऐड किया करें। लौंग, मोटी इलायची, दालचीनी और बादियान का फूल, ये गोश्त की स्मेल ख़त्म करने के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं। ये मैंने ऐड कर दिए। तीन से चार अदद कटे हुए प्याज थोड़े मोटे साइज़ में काट लिए। अगर आप प्याज साबुत भी रख देंगे इसके अंदर तो वो भी घुल जाएंगे, क्योंकि इसको दस से पंद्रह मिनट प्रेशर लगता है तो सब ख़त्म हो जाता है इसमें, ठीक है। उसमें सब कुछ घुल जाना है, इसलिए आप इसको जैसे भी इसमें डाल सकते हैं। टू टेबल स्पून मैंने इसमें लहसुन, अदरक और हरी मिर्चों का पेस्ट ऐड कर दिया। अब ऐड कर देते हैं इसमें पानी। मैंने ऑलमोस्ट टू कप पानी ऐड किया इसमें। आप अपने एरिया और पानी और गोश्त के हिसाब से इसमें ऐड करेंगे, कितनी देर में आपका गोश्त गल जाता है, कितना पानी रिक्वायर्ड होता है, ठीक है, उस हिसाब से आपने इसमें ऐड कर लेना। मैंने टू कप्स ऐड कर लिया, थोड़ा सा मिक्स कर लिया। अब इसका प्रेशर का ढक्कन बंद कर देते हैं। ये लीजिए, ये मैं कर दिया प्रेशर कुकर बंद। प्रेशर बहुत एहतियात से बंद किया करें, यकीन करें ऐसे बहुत सारे हादसात होते हैं घरों में तो बंदे का दिल नहीं करता उसके बाद इसको यूज़ करने का, लेकिन चलता है, दुनिया है, अप्स एंड डाउन्स तो आते रहते हैं, किसी के साथ अच्छा किसी के साथ बुरा, लेकिन एहतियात ज़रूरी है। आप एहतियात के साथ इसको बंद किया करिए। मैंने इसके वेट लगा दिए, इसको मैं रख दिया है, स्टोव ऑन कर दिया, पंद्रह मिनट के लिए वेट करते हैं। पंद्रह मिनट इसको हो चुके हैं, गैस इसकी रिमूव कर दी मैंने सारी। माशाल्लाह टू गुड, इतनी अच्छी खुशबू आ रही है माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। और बिल्कुल टाइम पे खोला है मैंने, पानी बिल्कुल सूख चुका है, it's ready for frying, ठीक है। इसको भूनने के लिए ये तैयार है। ये मैंने बोटी को हल्का सा दबा कर देख लिया, माशाल्लाह बहुत अच्छा गल गया है। गोश्त की क्वालिटी यही होनी चाहिए कि उसको दांतों से खींच कर ना तोड़ना पड़े और इतना भी घुला हुआ ना हो कि बोटियों की शेप बरकरार ना रहे। ऐसा हो कि हम रोटी के साथ हाथ से तोड़कर खा सकें। उसके लिए हमें दांतों की ज़रूरत पड़े तो इसका मतलब अभी प्रॉपर गला हुआ नहीं था, ठीक है। इसलिए गोश्त को प्रॉपर गलाया करें ताकि खाने वाले को मज़ा आ जाए। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ऑयल। एक किलो गोश्त था, ठीक है, उसमें आप जितना ऑयल रिक्वायर्ड है वो डालिए। beef और मटन में मोस्टली कम डलता है क्योंकि थोड़ा बहुत चर्बी उसमें होती है, घुल जाती है, इसलिए उसमें ऑयल कम यूज़ किया करें।
माशाल्लाह टू गुड, इसका अरोमा, इसकी खुशबू माशाल्लाह माशाल्लाह। और ये है वो मिर्चें जो रिश्तेदारों को लगानी है। मैंने सोचा एंड पे ये भी लगा ही दी जाए, थोड़ा सा और तीखा कर ही दिया जाए खाने को। इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है जब आप भूनने में एंड पे डालते हैं ना कटी हुई मिर्चें, तो इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। हालांकि लहसुन अदरक के पेस्ट में ऐड थी मिर्चें भी, लेकिन मैंने फिर से एंड पे डाली सिर्फ उसके फ्लेवर को इन्हांस करने के लिए। अब इसको हमने भून लेना है अच्छी तरह। ये तो ऑलमोस्ट भुन गया, ठीक है, जस्ट टू टू थ्री मिनट ही मैंने इसको भूना है, कोई पाँच मिनट पूरे होंगे तो ये बन जाएगा। आपका खाना तैयार है। कोई टमाटर, कोई दही, कुछ भी यूज़ नहीं किया। और देखिए कितना प्यारा भुना हुआ गोश्त आपका गल कर तैयार हो गया। ये देखें beef masala is ready. ये देखें कोई भी सब्ज़ी हो, गोश्त हो, जब उसका ऑयल साइड पर निकल आता है तो समझ लें माशाल्लाह अच्छी तरह भुन चुका है। हांडी की भुनाई अच्छी हुई हो तो खाने का मज़ा आ जाता है, खाने का सारा मज़ा उसकी भुनाई में ही है। इसलिए कोशिश किया करें भुनाई बहुत दिल से बहुत अच्छे तरीके से किया करें। इट्स रेडी, आपके लिए डिश आउट कर दिया है मैंने, just to show you. Look at this, yum मज़े, किस किस को अच्छा लग रहा है माशाल्लाह, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है और खाने में भी इंशाल्लाह अच्छा ही होगा। तो पसंद ज़रूर किया करें, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। जज़ाकल्लाह। हिट द बेल आइकन, दुआओं में याद रखिएगा, दुआएं बहुत ज़रूरी हैं, दूसरों के लिए करें, आपके लिए आसानियाँ खुद ब खुद पैदा हो जाती हैं। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह, अल्लाह हाफिज़। Stay tuned, stay connected for more recipes, easy and quick.